नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे इस वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे One Nation One Grid क्या होता है, इंडिया ने किस तरीके से इस लैंडमार्क जो हमारा माइलस्टोन था उसको अचीव किया था, साथ ही साथ मार्केट की एफिशिएंसी, उसकी रिलायबिलिटी और उसकी सिक्योरिटी को इंप्रूव करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कौन से दो मॉडल्स को इंट्रोड्यूस किया है, जैसे कि मार्केट बेस्ड इकोनॉमिक डिस्पैच और Market Coupling, और क्यों इन, और क्यों Market Coupling के इंट्रोड्यूस होने से आईएस का प्राइस दस परसेंट से ज़्यादा गिर चुका था। तो इन सबको समझते हैं हम। ये कॉम्प्लेक्स, ये वाला टॉपिक थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो सकता है, थोड़ा सा लेंथी हो सकता है, तो प्लीज़ हम बने रहिएगा हमारे साथ। तो सबसे पहले हम देखते हैं One Nation One Grid. One Nation One Grid के कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हमको एक इमेज की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो प्लीज, तो आप सब देख सकते हैं कि ये हमारे इंडिया का एक मैप है, जिसमें कि जो हमारा टोटल जो पहले जो ग्रिड हुआ कर, ग्रिड सिस्टम हुआ करता था, उसमें रिप्रेजेंट हो रहा है कि पांच तरीके का हमारे पास जो ग्रिड्स अवेलेबल था। जैसे हमारा पास north eastern region, eastern region, southern region, western region और नॉर्दर्न रीजन। तो ये पांच ग्रिड था जो पांच डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी और वोल्टेज लेवल पे ऑपरेट होता था। तो इसको हमने इंडिविजुअली इसको मर्ज करना स्टार्ट किया और जब मर्ज किया हमने तो 2030 तक हमने पांचों को कनेक्ट कर लिया था। तो जिसके बाद हमने इस हमारे जो इंडिया में One Nation One Grid को स्टेब्लिशमेंट हो गया था। तो इसका हम देखते हैं कि किस तरीके से और किस टाइम के साथ इसको हमने इंटीग्रेट किया था। तो ये आप सब देख सकते हैं, ये एक तरीके का टाइमलाइन मैंने यहाँ पे बनाया है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि हमारा जो इवोल्यूशन जो हुआ था ग्रिड का, वो 1960 में हमारे पास पांच इंडिविजुअल ग्रिड था, जिसको हमने पांच भागों में डिमार्केट किया था। अब इन इंडिविजुअल ग्रिड का फॉर्मेशन कैसा हुआ था, हर स्टेट का जो ग्रिड था उसको आपस में कनेक्ट किया गया और उसको रीजनल ग्रिड से, उसको जो कनेक्टेड जो था स्टेट्स का, उनको रीजनल ग्रिड का नाम दिया गया। अब 1991 में सबसे पहले ईस्टर्न रीजन और नॉर्थ ईस्टर्न रीजन को आपस में कनेक्ट किया गया। 2003 में जो वेस्टर्न रीजन था उसको बाकी के जो ऑलरेडी कनेक्टेड ग्रिड्स था उनके साथ कनेक्ट किया गया। 2006 में नॉर्दर्न ग्रिड को कनेक्ट किया गया जो rest already three connected grids था उनके साथ। और 2013 में फाइनली जो सदर्न ग्रिड था उसको रेस्ट ऑल फोर्थ फोर्थ के साथ कनेक्ट किया गया। तो इस तरीके से हमारा 2013 में One Nation One Grid हमारा कंप्लीट हो चुका था। तो जो इसका इंपॉर्टेंस क्या है कि इसमें इंपॉर्टेंस ये है कि इसमें हम जो One Nation One Grid है, इसमें हम फ्रीक्वेंसी का जो बैंड है हम उसको कोशिश करते हैं कि 49.9 से 50.05 के बीच में रखें। अब ये जो टॉलरेंस टॉलरेंस बैंड है बैंड है इसको फिक्स होने से ये होता है कि जो भी हमारा इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स है उनकी लाइफ इंक्रीज हो जाती है। जो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिकल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज है उनको जो उस तरह के इक्विपमेंट डिजाइन करना ईजी रहता है जो एक पर्टिकुलर टॉलरेंस बैंड के लिए काम करते हों। साथ ही साथ जो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट जो इसका बेनिफिट है वो है seamless power trans power transmission का। मतलब जब अगर हमको किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर ट्रांस, पावर ट्रांसमिशन करनी है तो यह सबसे नेसेसरी रिक्वायरमेंट है कि उसका वोल्टेज लेवल और फ्रीक्वेंसी लेवल मैच होना चाहिए। तो One Nation One Grid concept बनने से उसका जो इलेक्ट्रिकल पैरामीटर मैच होने से जो पावर का जो ट्रांसमिशन है वो काफ़ी सीमलेस हो गया था। तो ये इसका सबसे बड़ा एडवांटेज भी था।
तो अभी हम थोड़ा सा कुछ पैरामीटर्स के बारे में बात करते हैं कि जो हमारे नेशनल ग्रिड से रिलेटेड है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो हमारा लाइन का कैपेसिटीज है, मतलब हम कितना उसमें पावर उसमें इंजेक्ट कर सकते हैं। तो हम one nine one one nine zero giga volt ampere का पावर उसमें इंजेक्ट कर सकते हैं। और जो हमारा पावर जनरेशन कैपेसिटी है हमारे पास अवेलेबल है, वो है four hundred and four gigawatt का हम इंस्टेंटेनियस पावर जनरेशन हमारे पास इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है। जो हमारा पीक डिमांड है, मतलब जो हमने अब तक जनरेट करवाया है पीक मैक्सिमम, वो है टू सिक्सटीन गीगावाट। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो मैं बात कर रहा हूँ ट्रांसमिशन की, तो जो जी वी है मतलब गीगा वोल्ट एम्पियर में बात कर रहा हूँ, पर जब भी पावर की बात कर रहा हूँ तो गीगा वाट में कर रहा हूँ। तो इसका रीज़न ये होता है कि जो गीगा गीगा वोल्ट एम्पियर जो होता है वो बेसिकली यूज़ किया जाता है पावर उस पावर फ्लो के लिए जिसमें रियल रियल और रि, और रिएक्टिव दोनों यूज़ होता है। पर जो हम गीगावाट जब भी वर्ड यूज़ करते हैं तो वहाँ पर सिर्फ पावर का जो रियल कंपोनेंट है उसके बारे में बात की जाती है। तो ये इन दोनों का रिप्रेजेंटेशन के लिए बेसिक बेसिक डिफरेंसेस था। जो बेनिफिट्स था, जैसे हमने बात किया कि जो पावर का जो डिमांड सप्लाई है उसको मैचेस करना मैच करना और जो सिंक्रोनाइजेशन था रीजनल ग्रिड्स का आपस में वो काफ़ी इजीली हो जाता है और जो इक्विपमेंट्स है उनकी लाइफ भी इंप्रूव हो जाती है। जो इसका नेक्स्ट हमारा जो रिक्वायरमेंट भी बोल सकते हैं और इसका एडवांटेज भी है कि जो electricity मार्केट हम चाहते हैं कि डेवलप हो, इकोसिस्टम जो ईवी का जो डेवलप करना चाहते हैं, तो उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारा जो ग्रिड का जो पैरामीटर्स है वो काफ़ी मतलब सारे जगह पे एक जैसा रहे, जिससे कि जो ईवी सिस्टम है, इकोसिस्टम है, उसको बनने में कोई भी हर्डल ना। Market based economic dispatch, इसलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का one nation one grid one frequency one price वाले जो विजन है उसको फुलफिल करने के लिए जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेक्स्ट सिस्टम को इंट्रोड्यूस करने के लिए ट्राई किया है वो है मार्केट बेस्ड इकोनॉमिक डिस्पैच। इसको समझने के लिए हमको एक इमेज की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो जैसे ये है हमारा एग्जिस्टिंग जो शेड्यूलिंग जो सिस्टम है उसका एक स्नैपशॉट है। इसमें जो हमारा एग्जिस्टिंग है उसमें डिफरेंट डिफरेंट जो डिस्कॉम्स रहते हैं वो different different load dispatch centres के थ्रू जो डिफरेंट टाइप्स डिफरेंट डिफरेंट जो जनरेटिंग स्टेशन है उनको शेड्यूलिंग देते हैं। तो इसमें जो electricity का डिस्पैच होता है वो प्योरली मेरिट बेसिस पे नहीं होता है, वो कॉन्ट्रेक्चुअल ऑब्लिगेशंस के कारण भी होता है, मेरिट बेसिस पे भी होता है। पर इन सभी इंडिविजुअल जो डिस्कॉम्स का जो डिस्पैचिंग है इन सब में कॉमन मेरिट नहीं रहता है और इन सब का जो प्राइस है वो काफ़ी मतलब लीस्ट प्राइस पे electricity डिस्पैच नहीं होता, ये इसमें कंपलसरी नहीं होता है। तो इस सबको इन सब प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए जो हमारा सिस्टम जो प्रपोज किया जा रहा है उसमें एक कॉमन मार्केट ऑपरेटर रहेगा जिसके ऊपर सारे डिस्कॉम्स अपने अपनी रिक्वायरमेंट देंगे और जो कॉमन ऑपरेटर रहेगा ये according to price different different generating stations को उनका जनरेटिंग का शेयर प्रोवाइड करेगा, जिससे कि जो पावर डिस्पैच होना है वो कब से चीपेस्ट पावर डिस्पैच होगी। तो ये basically market based economic dispatch का एक कंसेप्ट है। तो इसका रिक्वायरमेंट क्या था? इसका रिक्वायरमेंट यह था कि जो हमारे एनर्जी से रिलेटेड जो रिसोर्सेस है उनको एफिशिएंटली यूज़ करना है, हमको जो कॉस्ट है उसको कम करना है। जो हमारा रिन्यूएबल एनर्जी है अगर वो एक सेंट्रल अथॉरिटी के पास जाएगा, मतलब जितना भी जनरेट हमको उसको मिक्स करना है नेशनल ग्रिड में, तो वो इफिशिएंटली और, और रिलायबिलिटी के साथ वो नेशनल ग्रिड में इंटीग्रेट हो पाएगा इंस्टेड ऑफ डिफरेंट डिफरेंट हमारे पास लोड एल रहेंगे। तो।
जिससे कि ग्रिड की स्टेबिलिटी और रिलायबिलिटी को काफ़ी इंक्रीज हो जाएगी। अब इसके साथ साथ जो हमारा ट्रांसपेरेंसी रहेगा वो भी बढ़ जाएगा, क्योंकि एक सिंगल अथॉरिटी रहेगी जो शेड्यूलिंग और डिस्पैचिंग का काम कर रही है, तो इसमें कॉम्प्लेक्सिटी भी कम हो जाएगी। तो ये जैसे कि हमने बताया कि ये एक सेंट्रलाइज मॉडल पे काम करता है। तो अब इसका सेंट्रलाइज मॉडल क्या होता है, जिसमें देखिए कि ये one nation one grid one frequency one price वाला विजन को ध्यान में रख के इसको इंट्रोड्यूस किया गया है। अब इसमें जो हमारा रिसोर्सेज रहेंगे वो डिमांड सप्लाई को मैच करने के लिए एफिशिएंटली यूज़ किया जा सकेंगे। अब कोई भी सिस्टम अगर इंट्रोड्यूस किया जाता है तो उसके साथ ऑब्वियसली कुछ कंसर्न्स भी आते हैं। तो MBED के साथ क्या कंसर्न्स है, जो स्टेट्स का ऑटोनॉमी है वो इससे कम हो जाएगा। जैसे कि हम जानते हैं कि एक सेंट्रल अथॉरिटी बनने से शेड्यूलिंग और डिस्पैचिंग का काम अगर वही करेगा तो हर स्टेट चाहता है कि वो उसके स्टेट में इलेक्ट्रिसिटी को वो कंट्रोल करे, बट ऐसा होने से जो सेंट्रल अथॉरिटी है वो इसको कंट्रोल करेगा, तो इससे स्टेट की ऑटोनॉमी काफ़ी कम हो जाएगी। जो डिपेंडेंसी है वो डिस्कॉम्स की काफ़ी बढ़ जाएगी सेंट्रल अथॉरिटी के ऊपर, जिससे कि डिस्कॉम्स की वायबिलिटी पे ही क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। जो थर्ड चैलेंजेस, जो थर्ड कंसर्न वो ये है कि जो अभी फ्लेक्सिबल जो वॉलंटरीली मार्केट हमारा डिजाइन है उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, काफ़ी फ्लेक्सिबिलिटी अवेलेबल है, पर हो सकता है कि ये सेंट्रल अथॉरिटी बनने के बाद इतनी ऑप्शंस और इतनी फ्लेक्सिबिलिटी अवेलेबल ना हो। यह एक टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी बायस को भी इंट्रोड्यूस कर सकता है, जैसे कि अभी जो ये चीपेस्ट पावर को प्रेफर करेगा, तो अभी जो चीपेस्ट पावर ऐसा, ऐसा बहुत से जगह पे है हमारे पास जहाँ पे कोल प्लांट्स है जो चीपेस्ट पावर प्रोवाइड कर रहे हैं, तो अगर ये उन्हीं को शेड्यूलिंग करता रहेगा तो मतलब उन्हीं के बिजनेस को फ्लरिश करेगा, जिससे कि जो नई टेक्नोलॉजी है जैसे बैटरी स्टोरेज हो गया या फिर पंप हाइड्रो हो गया, जो थोड़ी सी रिलेटिवली महंगी होती है, तो उनको प्रमोशन नहीं मिलेगा, तो वो अच्छे से बढ़ नहीं पाएगी, अच्छे से फ्लरिश नहीं कर पाएगी। तो ये टेक्नोलॉजी बायस को भी दे सकता है। तो बेसिकली ये कुछ कंसर्न्स थे इसके साथ। अगर हम इसको आगे बढ़ाना है MBED को, तो उसके लिए क्या हमारे पास वे फॉरवर्ड्स है, तो हमारे पास जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको उनकी जो उनसे फीडबैक लेना चाहिए, उनकी रिकमेंडेशंस को इंप्लीमेंट करना चाहिए, तभी हम एक सक्सेसफुल MBED mechanism को डेवलप कर पाएंगे। जो हमारे पास एक security constant economic dispatch mechanism already जो एग्जिस्टिंग सिस्टम में अवेलेबल है, जिसमें सिमिलर प्लेटफॉर्म पे मतलब ग्रिड की स्टेबिलिटी को, उसकी सिक्योरिटी को ध्यान में रख के जो सबसे चीपेस्ट पावर है उसको शेड्यूलिंग करना, ये सिस्टम ऑलरेडी है हमारे पास, तो हमको इसका डाटा को यूज़ करना चाहिए जिससे कि हम और बेटर मार्केट मार्केट ऑपरेटर को बना सकेंगे। जो हमारा पीपीए ऑलरेडी साइन है बहुत से पावर प्लांट्स के साथ 25-25 साल के, 20 साल के पीपीए साइन हो जाते हैं कस्टमर्स के, तो उनको, उनको रिस्पेक्ट करना चाहिए जिससे कि मार्केट दूसरा कॉन्ट्रेक्चुअल इशू ना आए इंडिया में, तो उसको ध्यान में रख के हमको उस मार्केट ऑपरेटर में शेड्यूलिंग को करना चाहिए। तो कंक्लूजन हमारा ये रहेगा कि ये यस MBED इंडिया के लिए रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इससे कि इफिशियंसी, रिलायबिलिटी और टेरिफ में कम हो जाएगा। बट साथ ही साथ हमको जो स्टेट्स की ऑटोनॉमी है, जो मार्केट स्ट्रक्चर है, उसको भी ध्यान में रखना है, और साथ ही साथ जो रिन्यूएबल एनर्जी का इंटीग्रेशन है वो भी ऑप्टिमम तरीके से हो सके, उसको भी हमको ध्यान में रखना है, और सारे स्टेक होल्डर्स को हमको उनकी जो सजेशन है, उनकी जो रिकमेंडेशन है, उसको ध्यान में रख के इम्प्लीमेंट करना चाहिए।
Market Coupling, मार्केट की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए और मोनोपोलीज को ब्रेक करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने Market Coupling, Coupling को इंट्रोड्यूस किया। इसको समझने के लिए हमको एक रफ इमेज की हेल्प लेनी पड़ेगी। तो बेसिकली अभी का जो हमारा सिस्टम है, जो पावर एक्सचेंजेस में जो पावर ट्रेडिंग होती है उसका सिस्टम कैसा है कि यहाँ पे हमारा एक पावर एक्सचेंज है, सपोज वो आई एक्स है, यहाँ पे पावर एक्सचेंज है वो पी एक्स आई एल है। तो इस पावर एक्सचेंज में जितने भी बायर, जितने भी बायर अपनी बिडिंग डालेंगे और जितने भी सेलर अपनी बिडिंग डालेंगे, ये लोग अगर इनका जो प्राइस अगर मैच होता है तो वो आपस में ट्रेडिंग हो जाएगा। सेम केस है पी आई एक्स एल में भी, जो बायर यहाँ पे, अ, बाइंग प्राइस डालेगा, जो सेलर यहाँ पे सेलिंग प्राइस डालेगा, तो इनका अगर मैच होता है तो वो ट्रेड हो जाएगा। पर यहाँ का जो बायर है वो यहाँ के सेलर से इलेक्ट्रिसिटी नहीं खरीद सकता है, और सेम सिमिलरली यहाँ का जो बायर है, यहाँ का जो सेलर है वो यहाँ के बायर को इलेक्ट्रिसिटी नहीं बेच सकता है। और Market Coupling में बेसिकली जो भी हमारा, अ, जितना भी हमारा पावर एक्सचेंजेस रहेगा वो सब एक सिंगल प्लेटफॉर्म की तरह काम करेंगे, जिसमें अगर यहाँ का कोई बायर अगर बाइंग प्राइस डाल रहा है और यहाँ का कोई सेलर है, अगर उसका सेलिंग प्राइस और इस बायर बाइंग इसका बाइंग प्राइस मैच हो रहा है तो वो ट्रेड हो जाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट है, अ, इसका Market Coupling का। तो अब इसकी हमको रिक्वायरमेंट क्यों थी, अगर इसकी रिक्वायरमेंट को हम समझे तो बेसिकली जो आई एक्स का जो मोनोपोली है उसको तोड़ने के लिए, इसी कारण आई एक्स का प्राइस भी काफ़ी दस परसेंट ज़्यादा गिरा। अब इसको समझते हैं हम इसमें किस तरीके से आई एक्स की मोनोपोली थी। जो अभी जो करंट सिनेरियो में इंडियन पावर, पावर ट्रेडिंग जो हो रहा है उसका ओनली सेवन परसेंट जो है पावर एक्सचेंजेस पे ट्रेड होता है। टोटल जो पावर हमारा अभी जो ट्रेड हो रहा है, पावर जो डिस्पैच हो रहा है, उसका only seven percent power exchanges पे ट्रेड होता है। उस सेवन परसेंट में भी जो सेवेंटी टू एटी परसेंट जो शेयर है वो दो हेड के अंदर आता है, मतलब रियल टाइम मार्केट और डे हेड मार्केट। इन दो हेड्स के अंदर इलेक्ट्रिसिटी का ट्रेडिंग होता है। और इन दोनों सेगमेंट्स जो कि seventy eight, seventy to eighty percent है इस सेवन परसेंट का, वो हंड्रेड परसेंट I S के कंट्रोल में है। मतलब आई एस का जो इन दोनों सेगमेंट में हंड्रेड परसेंट मोनोपोली है, तो उस मोनोपोली को कम करने के लिए और उसको ब्रेक करने के लिए, अ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस तरीके के सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया। साथ ही साथ जो इलेक्ट्रिसिटी मार्केट है उस पर कंपटीशन को बढ़ाया जा सके। अगर एक से ज़्यादा पावर एक्सचेंजेस में अगर, अगर सभी पावर एक्सचेंज को सेम प्लेटफॉर्म पे लाएँगे तो जो प्राइस निकल के आना है इलेक्ट्रिसिटी का वो ज़्यादा फेयर रहेगा, ज़्यादा, ज़्यादा उसमें, अ, जितना एफिशिएंसी आ सकती है वो आएगी। अब इसके साथ साथ क्या होगा कि अगर लोएस्ट वन को ऑब्वियसली डिस्पैच किया जाएगा तो जो जनरेटिंग स्टेशन है वो अपनी, अपनी इफिशिएंसी इंप्रूवमेंट में, अ, ध्यान देंगे, उसमें इन्वेस्टमेंट लगाएँगे, जिससे कि उनका शेड्यूलिंग हो सके। तो इसमें जो मेनली फोकस किया जाएगा इनिशियल स्टार्टिंग टाइम में वो डे हेड मार्केट और रियल टाइम मार्केट को फोकस किया जाएगा। इसी कारण आई एस का शेयर दस परसेंट से ज़्यादा गिरा था। तो अभी हम इस, ये तो पुराना वाला है।
तो अभी हम समझते हैं कि Market Coupling बेसिकली क्या क्या करने वाला है। तो Market Coupling जैसे हमने अभी देखा कि वो जो पावर एक्सचेंजेस है उनको सभी पावर एक्सचेंजेस को सेम प्लेटफॉर्म पे लेके आ जाएगा, कोई किसी का भी बायर किसी के भी सेलर से खरीद सकता है। जैसे हमने देखा सेवन परसेंट ओनली इसका अभी ट्रेड होता है, उसको बढ़ा के हमको ऑलमोस्ट फोर्टी परसेंट तक ले जाने का इनका टारगेट है। अभी जो मेजोरिटी जो इलेक्ट्रिक डिस्पैच होता है वो मोस्टली पीपीए के थ्रू होता है, तो उस पीपीए को वाले जो पोर्शन है उसको कम करना है। जो अलग अलग अभी मार्केट जो पावर एक्सचेंजेस है उन सबका जो मार्केट क्लियरिंग प्राइस होता है वो अलग अलग होता है। तो एक बार अगर इस तरीके का कॉमन प्लेटफॉर्म आने पे जो प्राइस निकलेगा मार्केट क्लियरिंग प्राइस वो भी कॉमन निकलेगा। तो इसको और अगर हम ढंग से समझे तो वही था कि जितने भी बिडिंग्स रहेगी वो सभी पावर एक्सचेंजेस की बिडिंग्स को कलेक्ट किया जाएगा, उनको मैच किया जाएगा इरिस्पेक्टिव ऑफ एक्सचेंजेस। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट था Market Coupling का। इसमें गवर्नमेंट का ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्वियसली मार्केट का जो पावर share, पावर एक्सचेंजेस पर जो share है उसको बढ़ाना है, फोर्टी से फोर, सेवन परसेंट से फोर्टी परसेंट तक ले जाना है। जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन है या जो कॉरिडोर्स है उनको ऑप्टिमम को यूज़ करना है और साथ ही साथ जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसको इंटीग्रेशन, अच्छे से इंटीग्रेशन करना है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का बेसिक एम था Market Coupling के पीछे। इसको कुछ टाइमलाइन है, अगर हम इसको जिस डेट से अगर इसको डिसाइड किया जाता है कि इस डेट से इसको Market Coupling को इंट्रोड्यूस किया जाएगा, तो उसके बाद यह क्योंकि काफ़ी कॉम्प्लेक्स सिस्टम है, उसके बाद एटलीस्ट ये सिक्स मंथ इसको लगेगा इंट्रोड्यूस होने में, क्योंकि काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स है उनके फीडबैक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि ये हमारे पास पावर जो सिस्टम है काफ़ी सेंसिटिव सिस्टम होता है, जो हमारा टेक्नोलॉजी रिक्वायरमेंट है उसको अपग्रेड करने में भी समय लगता है, तो एटलीस्ट सिक्स मंथ का टाइम तो लगेगा इसको इन सबको इंप्लीमेंट होने में। एंड कंज्यूमर्स के ऊपर क्या इंप्लीमेंट होगा, इससे अभी जो बताया जा रहा है कि वो पॉसिबली पॉजिटिव ही रहेगा, मतलब जो पावर टैरिफ है वो कम होने का चांसेस रहेगा, जिससे कि हमारे नियर फ्यूचर में हमारा electricity बिल कम हो सकता है, ऐसा इनमें सजेशन है। तो Market Coupling ऑपरेटर का क्या है, मतलब ऐसी सेंट्रल अथॉरिटी बनाई जाएगी जो कलेक्ट करेगा, सारे बीट्स करेगा और जो डिस्कवर करेगा कि हाँ ठीक है इतने बीट्स है, इस बायर की इतनी बीट है, सेलर की इतनी बीट है, इस प्राइस पे है, तो किस प्राइस पे आपको electricity को डिस्पैच करना है, मतलब मार्केट क्लियरिंग प्राइस क्या होगा, तो वो उस तरह का काम वो करेगा। तो इस तरीके के एक बॉडी का फॉर्मेशन किया जाएगा Market Coupling ऑपरेटर का। तो अगर हम कंक्लूजन की बात करें तो ये एक इंडिया की electricity मार्केट में क्रूशियल स्टेप साबित हो सकता है, जो कि इफिशियंसी को इंश्योर करेगा, जो पावर टैरिफ को रिड्यूस कर सकता है और साथ ही साथ जो रिन्यूएबल एनर्जी के इंटीग्रेशन को भी उसको मैं प्रमोट कर सकता है। ये तो हो सकता है थोड़ा सेशन टाइम ले, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे स्टेक होल्डर्स है, बट टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन रिक्वायरमेंट है और सिस्टम में भी हमको एनहांसमेंट चाहिए। तो बेसिकली कोई भी सिस्टम अगर हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो उसको थोड़ा स्टडी किया जाता है, उसके स्टेक होल्डर से फीडबैक लिया जाता है और उसकी रिक्वायर्ड जो टेक्नोलॉजी है उसको अपग्रेड करना इंश्योर किया जाता है। तो बेसिकली ये था मेरा प्रेजेंटेशन, जो इंडिया के जो की तीन अभी बजिंग टॉपिक्स है, One Nation, One Grid और Market-Based Economic Dispatch और Market Coupling के ऊपर। तो आज के लिए इतना ही, thank you.